दोस्तों, आज फिर से एक नई पौध की जानकारी लेकर हाजिर है, जो कि आप इस वीडियो में आगे देखेंगे और इसके जानकारी जानकर आप हैरान रह जाओगे। आज हम बहुत ही ज्यादा वनस्पति शास्त्र से जुड़े हुए एक अलग पेड़ पौधे के बारे में बताने वाले हैं, जो लंबे समय से हम बताना चाहते हैं, परंतु आज हमें मौका मिला है, हम इस मौके को बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। अलग अलग वृक्षों पर अलग अलग देवी देवता तो रहते हैं। इसी क्रम में हम आज के इस वीडियो में बताएंगे कि एक ऐसा पौधा भी है जो पवित्र पौधा है, जो कीमती है, और इस पौधे से आप अपनी किस्मत को बदलकर गरीबी को दूर कर सकते हैं। इस पौधे की खोज में हर कई लोग अपनी चमका चुके हैं। किस्मत से ही मिलता है यह पौधा। पौधे की प्रशंसा करना जितना भी बोले उतना कम है। बड़े बड़े ऋषि मुनियों ने, देवी देवताओं ने इस पौधे के अंदर छुपी चमत्कार के बारे में बताया है। दूसरे किसी पौधे के अंदर में अगर ऐसी चीज पाई जाती तो जरूर बताते, परंतु यह जो चीज हम बताने जा रहे हैं वह केवल इसी पौधे में पाई जाती है। इस पौधे के इतने फायदे हैं कि आपको क्या ही बताएंगे, वह आप आगे जान पाएंगे। भारत प्राचीन ज्ञान की जो जानकारी लेकर बैठा हुआ है वह धीरे धीरे लुप्त होती जा रही है। चमत्कारी शक्तियां जो कि इस पौधे में छिपी हैं, इसीलिए आज भूमि से समाप्त होने की कगार पर यह पौधा खड़ा है। अब आप इस पौधे की जानकारी इसके मध्य तक पहुंचते पहुंचते जान ही पाएंगे और इस पौधे को देख पाएंगे। बहुत ही अलौकिक जानकारी है। इस पेड़ पौधे की अपनी कुछ अलग विशेषता तो होती है और अलग आध्यात्मिक दृष्टि से देखा जाए तो यह किसी न किसी बीमारी को ठीक करने का काम करता है। इसके अंदर अद्भुत शक्तियां छिपी हैं। इस पौधे में भगवान श्री हरि का वास तो माना जाता है। इसकी तोरण बनाकर घर के मुख्य दरवाजे पर लगाने से यह बुरी शक्तियों को दूर रखता है और बीमारियों को दूर रखता है। बीमारियों के लिए इसका औषधीय गुण है। भगवान विष्णु के कारण ही देवी देवताओं ने अलग प्रकार के पेड़ पौधों पर अपना निवास बनाया। इसी क्रम में आज हम सफेद कटेरी नाम के पौधे के बारे में जानने वाले हैं। शायद इस पौधे को अधिकतर आदमी अपने घर के आसपास या कहीं ना कहीं पर जरूर देखा होगा। सफेद कटेरी नाम से भले ही अलौकिक और चमत्कारी ना लगे, परंतु काम तो इसके अलौकिक और चमत्कारी हैं। हम आज के इस वीडियो में जानेंगे और यह जानकारी जानने के बाद आपको पूरी जिंदगी पछताना नहीं पड़ेगा। इसीलिए वीडियो को लाइक करके teej tyohar dharm चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और इस अद्भुत जानकारी का आनंद लेने के लिए आप सबसे पहले नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दें ओम नमः शिवाय। और हां, अगर आपकी कोई बीमारी है, कोई परेशानी है, कोई समस्या है, उसके बारे में जरूर से बताइए।
हम आपको उसका रास्ता जरूर दिखाएंगे। इस प्रकार के पेड़ पौधे अगर आपको कहीं पर भी मिल जाते हैं, चाहे रास्ता चलते चलते मिल जाए, तो भी आपको उखाड़ कर ले आना चाहिए। ये पेड़ पौधे लाखों करोड़ों रुपए का काम करते हैं। इस पेड़ पौधे की मदद से कई प्रकार की चमत्कारी शक्तियों को अपने बस में कर सकते हैं। और यह अमूल्य जानकारी बताने से पहले रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा। दोस्तों, आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इस एक लाइक की वजह से हम इतनी ऊर्जा अपने अंदर लेकर आते हैं कि आपके लिए ऐसी जानकारियां लेकर आए और बताएं। सफेद कटेरी नाम का पौधा चमत्कारी फायदा से भरपूर है। वैसे नीले रंग की कटेरी अगर आप ग्रामीण इलाकों में रहती हैं तो बहुत ही आसानी से देखने को मिलती होगी, परंतु उसके अंदर चमत्कारी शक्तियां नहीं होती हैं जितनी सफेद रंग की कटेरी होती है उसके अंदर होती है। यह कटेरी का पौधा आध्यात्मिक दृष्टि से, धार्मिक दृष्टि से चमत्कारी होता है। इसके अंदर पांच से सात दुर्लभ प्रयोग होते हैं, जिनको करने मात्र से आपकी कई प्रकार की समस्याएं दूर होती हैं। सफेद कटेरी का फूल जो कि पौधे में खिलता है, इसकी जड़ के नीचे हीरे जवाहरात, सोना चांदी भी दबे हुए होते हैं, ऐसा लोगों का कहना है। बहुत से लोग हैं ऐसी चीज प्राप्त भी कर चुके हैं। सफेद कटेरी के पौधे के नीचे धन गड़ा होता है। सफेद कटेरी के पौधे पर जो सफेद रंग के फूल लगे हैं तो समझ जाए उसके नीचे जरूर कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा, घड़ा हुआ धन जरूर मिलता है। आप खुदाई करके देखना, जमीन में दबा हुआ धन जरूर प्राप्त होगा, लेकिन यह तीन में से किसी एक जगह पर होना चाहिए, तभी आपको इसके नीचे गड़ा हुआ धन मिलता है। पहले श्मशान में सफेद कटेरी के पौधे के नीचे ज्यादातर धन मिलता है। दूसरा, मंदिर के पास में सफेद रंग की कटेरी लगी हो तो उसमें यह जो है धन जरूर मिलता है। और तीसरा, जंगल में सफेद कटेरी होती है, उसके नीचे जमीन में गड़ा हुआ धन होता है। धन प्राप्त करने का पहला प्रयोग मैं आपको बताऊं तो चमत्कारी प्रयोग है। केवल इसका एक सफेद फूल, ध्यान से सुनिएगा, केवल इसका सफेद फूल शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी के साथ में मां को चढ़ाते हैं तो मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आपके घर में धन की बारिश करती है। जीवन से दुख, तकलीफ, गरीबी, निर्धनता, रोग, क्लेश आदि व्याधि, कर्ज, जीवन में चल रही तमाम तरह की समस्याएं जड़ से समाप्त हो जाती हैं। जो लोग लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं, ऐसे व्यक्ति अगर इसके पुष्प मिल जाते हैं और उसे पुष्प का प्रयोग कर सकते हैं तो मां लक्ष्मी को जरूर से उस पुष्प का प्रयोग करके चढ़ा दें। इसे मां लक्ष्मी जो है आपके घर में धन की बारिश करती है। इसकी जड़ में अमृत की एक बूंद भी पाई जाती है। इसीलिए सोते समय इसकी जड़ को सिरहाने रखने से बीमार व्यक्ति, खाट में पड़ा हुआ व्यक्ति चलने लगता है और दौड़ने भी लगता है। तंत्र मंत्र भी अगर किसी के ऊपर है तो वह भी दूर होता है और लंबे समय से बीमार पड़े व्यक्ति की बीमारी दूर हो जाती है। यह जड़ किसी भी तंत्र मंत्र को दूर कर देती है और रोग मुक्त कर देती है।
आपको तंत्र से छुटकारा दिलाता है। यह इसका जबरदस्त प्रभावशाली और चमत्कारी प्रयोग है। इसके बारे में बताया जाता है कि इसकी जड़ जो है लाल कपड़े में लपेट का जो व्यक्ति तकिए के नीचे दबाकर रख देता है तो सपने में भूत भविष्य और वर्तमान दिखाई देता है। कई लोग चाहते हैं हम अपना भूत भविष्य वर्तमान देख सके तो अपनी तकिया के नीचे लाल रंग के कपड़े में इस जड़ को लपेट कर रखने से भूत भविष्य वर्तमान देखा है। और यह खास बात ध्यान से सुना, अगर आप किसी दूसरे का भविष्य देखना चाहते हैं तो इसकी जड़ को लाल रंग के कपड़े में बांधकर अपने हाथ में रखें और कोई भी मंत्र भूत भविष्य वर्तमान देखने के लिए आप सिद्ध कर सकते हैं। इसके लिए आप गूगल से या किसी तंत्र मंत्र की किताब से मंत्र निकालकर सिद्ध कर सकते हैं। इससे भूत भविष्य वर्तमान दिखता है और मंत्र सिद्ध करने के लिए आपको 108 बार वह मंत्र पढ़ना है और इसकी जड़ को अपने हाथ में रखना है। फिर भविष्य देखना और जिस व्यक्ति का भविष्य देखना है उसे व्यक्ति के भविष्य का देखने के लिए उसका नाम और गोत्र लेना, भूत भविष्य वर्तमान दिख जाएगा। और इसका जड़ घिसकर रोजाना तिलक लगाने से व्यक्ति का मन शांत रहता है, कारोबार में उन्नति मिलती है और चिड़चिड़ापन दूर रहता है। बार बार छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आता है तो इससे गुस्सा आना बंद हो जाता है और मन शांत रहता है। मन में किसी भी प्रकार की स्थिरता नहीं आती। इसकी जड़, वेल की जड़ और महुआ की जड़, इन तीनों को घर में गांठ देने से घर में तंत्र बढ़ने नहीं लगता, तंत्र भी दूर होती है। कोई कैसा भी तंत्र करना चाहे तो वह उल्टा उसी के ऊपर हो जाता है। सफेद कटेरी का उपयोग जरूर करके देखिए। इसकी जड़, वेल की जड़, महुआ की जड़, तीनों को घर में गांठ देने से परिवार पर आया संकट दूर होगा। तंत्र मंत्र से बचाव, घर में स्थायी रूप से लक्ष्मी का वास होता है, कभी भी धन की कमी नहीं होती है। ऐसे घर समाज में स्वर्ग के सम्मान होते हैं। इस पौधे का खास दुर्लभ प्रयोग सुन लें। आयुर्वेद में बताया हुआ है, अगर आपके दांतों में दर्द रहता है तो सफेद कटेरी के बीज को पीसकर जहां पर दर्द होता है वहां पर लगा ले और यह दांत के दर्द को ठीक करता है। या फिर इसके बीज का धूम्रपान करने से या धुआं अपने मुंह में अंदर खींचकर बाहर फेंकने के बाद दांत में लगा कीड़ा समाप्त होता है। आयुर्वेद में भी इसे अति उत्तम माना गया है और धार्मिक दृष्टि से देखा जाए तो भी यह अति उत्तम है। तो आप इसके इस अद्भुत चमत्कारी प्रयोग को जरूर से करके देखिएगा। और हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए बने रहिए teej tyohar dharm चैनल के साथ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के।